Hello friends, welcome to DC training Pratapgarh, Uttar Pradesh. दोस्तों, उत्तर प्रदेश में ऐडेड जूनियर हाई स्कूल में शिक्षकों और प्रधाना अध्यापक के पद पे दोस्तों भर्ती होनी है। इस संबंध में उत्तर प्रदेश के विशेष सचिव ने पीएनपी यानी परीक्षा नियामक प्राधिकारी, जो संस्था इस परीक्षा को दोस्तों कराएगी, कुछ ऐसे प्रश्न थे जो कि जिज्ञासा के प्रश्न थे, कुछ ऐसे प्रश्न थे जो अक्सर प्रशासन से पूछे गए थे। उन प्रश्नों और उन जिज्ञासाओं का दोस्तों शमन किया गया है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी को उन प्रश्नों के संगत विशेष सचिव महोदय ने दोस्तों प्रत्युत्तर दिया है। आते हैं, हम देखते हैं, जानते हैं कि ऐडेड जूनियर हाई स्कूल में जो कि कक्षा छः से आठ तक के होते हैं, वहाँ पे शिक्षकों का दोस्तों चयन होना है, वहाँ पे हेड मास्टर के पद पे चयन होना है, तो वहाँ पे योग्यता क्या होगी, साथ ही साथ परीक्षा का प्रारूप क्या होगा, परीक्षा में प्रश्न की प्रकृति क्या होगी और परीक्षा कितने घंटों की होगी, कितने मार्क्स की होगी, इस वीडियो के माध्यम से सारी चीज़ें दोस्तों कवर करते हैं, आपकी सारी जिज्ञासाओं का शमन करते हैं। बिना देर किए आते हैं दोस्तों विशेष सचिव महोदय का मार्गदर्शन, जो कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी संस्था को दोस्तों प्राप्त हुआ है। दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो पत्र है वो शीर्ष प्राथमिकता का पत्र है, समयबद्ध पत्र है। इसके प्रेषक हैं, आप देख सकते हैं आरवी सिंह जी, विशेष सचिव हैं उत्तर प्रदेश शासन में, सेवा में सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश प्रयागराज को। बेसिक शिक्षा अनुभाग पाँच से पत्र जारी होता है, लखनऊ, दिनांक 18 जनवरी 2021 को। विषय प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापक एवं सहायक अध्यापक के रिक्त पदों पर चयन हेतु भर्ती परीक्षा आयोजित कराए जाने के संबंध में।
तो दोस्तों, ये जूनियर हाई स्कूल ऐसे स्कूल हैं जो कि कक्षा छः से आठ तक हैं। ऐसे स्कूलों को सरकार वित्त पोषित करती है। वहाँ पे जो भी शिक्षक या हेडमास्टर काम करते हैं, सरकार उन्हें वेतन देती है। भले ही ये अशासकीय विद्यालय हैं और इनका प्रबंध तंत्र निजी हाथों में होता है, लेकिन उसके बावजूद भी ये एडेड स्कूल हैं। इसलिए सरकार यहाँ के जो सहायक शिक्षक हैं, यानी जूनियर हाई स्कूल में जो सहायक अध्यापक हैं और जूनियर हाई स्कूल में जो हेड मास्टर हैं, उन पदों पे दोस्तों भर्ती करने जा रही है। अब सरकार भर्ती जो भी करेगी, पहले क्या होता था, इन पदों पे प्रबंध तंत्र के माध्यम से पेपर में विज्ञप्ति आती थी और अक्सर आरोप लगते थे भाई भतीजावाद के। अक्सर आरोप लगते थे कि किसी को पता भी नहीं चला और अपने रिश्तेदार नातेदार का सिलेक्शन कर लिया गया। उसमें कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार की बू आती थी। अब सरकार ने सारी चीज़ों को पारदर्शी कर दिया है, साफ सुथरा कर दिया है, एक सिस्टम से कर दिया है और एक मानक दोस्तों निर्धारित कर दिया है। अब इन विद्यालयों में जो भी शिक्षक जाएंगे, जो भी प्रधानाध्यापक जाएंगे, एक खुली भर्ती के माध्यम से जाएंगे, एक सिस्टम के तहत जो परीक्षा ली जाएगी उसके तहत जाएंगे। तो दोस्तों आते हैं पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन से आपको रूबरू कराते हैं। दोस्तों महोदय, कृपया उपर्युक्त विषयक अपने पत्रांक गोपनीय जूनियर, जी हाँ दोस्तों, ये जूनियर यानी एडेड अशासकीय स्कूल है, जूनियर विद्यालय हैं और इन विद्यालयों का जूनियर मापा oblique two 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 six seven dash seven three oblique two zero two zero dash two one दिनांक दिनांक भी दोस्तों गौर फरमाइए 19 मार्च 2020 का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके द्वारा प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापक एवं सहायक अध्यापक के रिक्त पदों पर चयन हेतु भर्ती परीक्षा आयोजित कराए जाने के संबंध में। अब भर्ती परीक्षा दोस्तों आयोजित होनी है तो कतिपय बिंदुओं पर मार्गदर्शन मांगा गया था, जिसके क्रम में भर्ती परीक्षा आयोजित कराए जाने की कार्यवाही के संबंध में निम्नवत निर्देश है।
कुछ बिंदु जो कि जटिल लग रहे थे, कुछ बिंदु ऐसे लग रहे थे जिस पे मार्गदर्शन अपेक्षित था, परीक्षा नियामक प्राधिकारी को ऐसे प्रश्नों का उत्तर जरूरी था जो मांगे गए और उसका जवाब आपके सामने है। पहला अधियाचन शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा अधियाचन भेजा जा चुका है। दूसरा, आवेदन के लिए पात्रता भारत का नागरिक हो तथा किसी न्यायालय अथवा परीक्षा संस्था द्वारा अयोग्य घोषित न किया गया हो। तीसरा बिंदु जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आवेदन हेतु न्यूनतम शैक्षिक अर्हता। उत्तर प्रदेश मान्यता प्राप्त basic school, junior high school अध्यापकों की भर्ती और सेवा की शर्तें नियमावली 1978 सातवां संशोधन नियमावली 2019 में स्तंभ दो के प्रस्तर चार के अनुसार। ये वहाँ पे शैक्षिक अर्हता पूरी दी गई है। आवेदन हेतु निवास आयु की स्थिति उत्तर प्रदेश का निवासी हो तथा आयु उत्तर प्रदेश मान्यता प्राप्त basic school, junior high school अध्यापकों की भर्ती और सेवा की शर्तें नियमावली 1978 सातवां संशोधन नियमावली 2019 में स्तंभ दो के प्रस्तर आठ में विहित प्राविधानानुसार। आगे चलते हैं दोस्तों। अब भर्ती परीक्षा का प्रारूप क्या होगा? क्या दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आएँगे, लघु उत्तरीय प्रश्न आएँगे, वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएँगे? तो इस संबंध में ये क्वेरी की गई आयोजित कराए जाने अथवा ओएमआर उत्तर पत्रक पर कराए जाने की स्थिति क्या होगी। अशासकीय सहायता प्राप्त विद्यालयों के लिए भर्ती परीक्षा का आयोजन वस्तुनिष्ठ बहुविकल्पी ओएमआर आधारित परीक्षा आयोजित किया जाए। अब यहाँ पे बताया गया कि ऑब्जेक्टिव ओएमआर बेस्ड आप एग्ज़ाम कर सकते हैं, बहुविकल्पी टाइप के प्रश्न दोस्तों आएँगे। जैसे कि बहुविकल्पी प्रश्न तमाम जो परीक्षाएँ हैं उसमें पूछे जाते हैं। अब ये बहुत इम्पोर्टेंट बिंदु है, छठा बिंदु, जिसका बहुत से हमारे भाई अभी जो एग्ज़ाम की तैयारी में निमग्न हैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में, वो उनके लिए बहुत इम्पोर्टेंट बिंदु है कि हेडमास्टर एवं सहायक अध्यापक के समस्त रिक्त पदों पर चयन हेतु परीक्षा विषयवार यथा हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, सामान्य अध्ययन इत्यादि रिक्त पदों पर पृथक पृथक आयोजित कराई जाएगी अथवा संकलित रूप से समस्त विषयों की एक साथ। यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट बात है, चूँकि मिडिल स्कूल में सिक्स से एट्थ में अलग-अलग विषय होते हैं, तो क्या विषयवार अलग-अलग परीक्षाएँ आयोजित होंगी? इंग्लिश की अलग होगी, हिंदी की अलग होगी, सोशल साइंस की अलग होगी, मैथमेटिक्स की अलग होगी, विज्ञान की अलग होगी, या कोई एक ऐसा एक पेपर होगा जो सारी दक्षताओं का क्या करेगा, निचोड़ निकाल लेगा। तो यहाँ पे बात हो रही है कि सहायक अध्यापक ऑब्लिक प्रधानाध्यापक के पदों पर भर्ती हेतु टीईटी परीक्षा से उच्च स्तर की परीक्षा आयोजित कराई जाए। जो टीईटी की परीक्षा होती है, शिक्षक अध्यापक की जो पात्रता परीक्षा होती है, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, उससे हायर एक एग्ज़ाम आप आयोजित कराइए। प्रधाना अध्यापक हेतु आयोजित कराई जाने वाली परीक्षा के प्रश्न पत्र के कठिनाई एवं संयोजन का स्तर स्नातक यानी ग्रेजुएशन रखा जाए। जो हेडमास्टर है, जो प्रधानाध्यापक है, उसकी परीक्षा का जो डिफ़िकल्टी का लेवल है उसे किस लेवल पे हम रखें, उसे यहाँ पे कहा जा रहा है उसे ग्रेजुएशन के लेवल पे, स्नातक के लेवल पे कठिनाई का स्तर आप रखें। और बात आगे ये हो रही कि प्रधानाध्यापक के पद पर पाँच वर्ष सहायक अध्यापक के रूप में अध्यापन अनुभव की अनिवार्यता है। तो जो जूनियर हाई स्कूल का हेड मास्टर होगा उसके लिए दोस्तों पाँच वर्ष यहाँ पे बात हो रही है असिस्टेंट टीचर के रूप में टीचिंग एक्सपीरियंस की कंपल्सन है और साथ ही प्रधानाध्यापक के पद पर नियुक्ति होने वाले अभ्यर्थियों को विद्यालय प्रबंधन के संदर्भ में भी ज्ञान होना अनिवार्य है। यहाँ बात हो रही है कि स्कूल को कैसे मैनेज करें, स्कूल मैनेजमेंट के तरीके का ज्ञान स्कूल हेड मास्टर पे जो आवेदन करने वाले अभ्यर्थी हैं उनको बिल्कुल पाँच वर्ष का शैक्षणिक अनुभव होना चाहिए सहायक अध्यापक के रूप में। साथ ही साथ उन्हें इस बात का बोध होना चाहिए, संज्ञान होना चाहिए, ज्ञान होना चाहिए कि विद्यालय का प्रबंध कैसे करते हैं, यानी विद्यालय के प्रबंध की जो तकनीक है उससे संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। अतः प्रधानाध्यापक हेतु प्रबंधन से संबंधित यानी संदर्भित 50 प्रश्नों को वस्तुनिष्ठ बहुविकल्पी ओएमआर आधारित पृथक से प्रश्न पत्र रखा जाए।
तो अब आप जान लो कि अगर आप हेडमास्टर या प्रधानाध्यापक के पद पे आवेदन कर रहे हो तो 50 प्रश्न आप रेडी रखो। कैसे रेडी रखो कि हेडमास्टर का रोल क्या है, विद्यालय प्रबंध समिति से संबंधित प्रश्न, स्कूल को मैनेजमेंट कमेटी करने वाली कमेटी कैसे होती है, और स्कूल में संस्था प्रधान के रूप में जो दायित्वों का निर्वहन करना होता है उसकी सम्यक जानकारी दोस्तों होनी चाहिए। 50 प्रश्न इसी बात से संबंधित आएँगे, ये अलग से इसका पेपर होगा। और यहाँ पे बात हो रही है कि आप बिल्कुल बेफिक्र रहो कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएँगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएँगे, कंप्यूटर पे जो ओ एम आर शीट होती है उसी को आपको फिल करना है। आप बिल्कुल बेफिक्र रहो कि यहाँ पे जो प्रश्न की प्रकृति रहेगी वो लघुत्तरी या निबंधात्मक ऐसा कुछ नहीं रहेगा। प्रश्न की जो प्रकृति रहेगी वो ऑब्जेक्टिव रहेगी, मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस रहेंगे और परीक्षा की अवधि एक घंटे की होगी एवं परीक्षा का आयोजन सामान्य प्रश्न पत्र के उपरांत कराया जाए। तो दोस्तों ये जो बात मैं आपके सामने रख रहा हूँ वो ख़ास तौर पे हेडमास्टर का जो पद है, जो आप उसमें आवेदन करोगे तो उसमें जो जनरल पेपर आएगा उसके अलावा वन आवर आपको और मिलेंगे और ये प्रश्न पत्र होगा स्कूल के मैनेजर की भूमिका में हेडमास्टर कैसे हो और स्कूल का मैनेजमेंट का जो स्किल होगा उसको असेस करने से रिलेटेड क्वेश्चन आएँगे। आगे चलते हैं दोस्तों। अब यहाँ पे सहायक अध्यापक एवं प्रधानाध्यापक पद हेतु पृथक पृथक आवेदन प्राप्त किए जाएँ, परंतु जो अभ्यर्थी दोनों पदों हेतु आवेदन करना चाहता है उन्हें एक ही ऑनलाइन आवेदन में दोनों प्रश्न पत्रों के चयन की सुविधा उपलब्ध होगी एवं आवेदन शुल्क पृथक पृथक परीक्षा की दर से देय होगा। तो यहाँ पे बात हो रही है कि असिस्टेंट टीचर एवं हेडमास्टर के पद हेतु आपसे सेपरेट एप्लीकेशन लिए जाएँगे, परंतु जो कैंडिडेट दोनों पदों हेतु आवेदन करना चाहता है, यानी आप असिस्टेंट टीचर भी फिलअप करना चाहते हो, हेडमास्टर भी फिलअप करना चाहते हो, तो उन्हें एक ही ऑनलाइन आवेदन में दोनों क्वेश्चन पेपर के चयन की सुविधा उपलब्ध होगी। तो एक ही ऑनलाइन आवेदन जो आप करोगे उसमें दोनों प्रश्न पत्रों के चयन की सुविधा आपको उपलब्ध हो जाएगी एवं आवेदन शुल्क पृथक पृथक परीक्षा की दर से देय होगा। ओके, आगे चलते हैं दोस्तों।
भर्ती परीक्षा के आयोजन हेतु परीक्षा का विषयवार पाठ्यक्रम क्या है? बिंदु संख्या छः की भांति यहाँ पे जो छः है ऊपर वही यहाँ पे कंटिन्यू होगा। हर आवेदक किसी विषय की एक परीक्षा हेतु ही अलग ही आवेदन का पात्र होगा अथवा अलग-अलग विषयों हेतु भी आवेदन किया जा सकेगा, क्योंकि एक से अधिक आवेदन की स्थिति में अभ्यर्थी को आवेदित विषयों की परीक्षा में पृथक पृथक सम्मिलित होना होगा। बिंदु छः की भांति यहाँ पे दोस्तों बिंदु छः की भांति यहाँ पे दिया गया है, यही जो बिंदु छः चल रहा है यही रहेगा। कुल मिलाकर के आप मान के चलो। आगे चलते हैं, परीक्षा एक दिवसीय आयोजित कराई जाएगी अथवा विषयवार पृथक पृथक दिवसों पर। प्रधानाध्यापक ऑब्लिक सहायक अध्यापक की परीक्षा पृथक पृथक आयोजित कराई जाए। तो यहाँ पे बात हो रही है कि असिस्टेंट टीचर का जो डेट होगा वो अलग होगा, हेड मास्टर का जो डेट होगा वो अलग होगा। प्रश्न पत्र की संरचना, विषय वस्तु, परीक्षा की अवधि। उक्त परीक्षा की अवधि ढाई घंटे होगी। लिखित परीक्षा का पूर्णांक डेढ़ सौ अंक, प्रश्नों की संख्या डेढ़ सौ। उत्तीर्णांक निर्धारित होगा अथवा लिखित परीक्षा में प्राप्तांक की मेरिट तैयार किए जाने की स्पष्ट स्थिति बताइए। तो उत्तर प्रदेश मान्यता प्राप्त basic school, junior high school अध्यापकों की भर्ती एवं सेवा की शर्तें नियमावली 1978 सातवां संशोधन नियमावली 2019 के परिशिष्ट टेन वन गा में विहित प्राविधानानुसार मेरिट तैयार की जाएगी। भर्ती परीक्षा का उत्तीर्णांक सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए पैंसठ परसेंट और सभी आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों हेतु उत्तीर्णांक साठ परसेंट होगा। उक्त के संदर्भ में मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि कृपया तालिका तीन में प्रदत्त निर्देशों के क्रम में प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में हेड मास्टर एवं सहायक अध्यापक के रिक्त पदों पर चयन हेतु भर्ती परीक्षा आयोजित कराए जाने के संबंध में अतिशीघ्र कार्रवाई कराने का कष्ट करें। तो दोस्तों, अतिशीघ्र अब भर्ती प्रक्रिया गतिमान होगी और आर वी सिंह हैं, विशेष सचिव हैं आप उत्तर प्रदेश शासन में। और ये संख्या आप देख सकते हैं, ये पत्र कहाँ कहाँ गया है। मुख्य अस्थायी अधिवक्ता माननीय उच्च न्यायालय इलाहाबाद को, महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ को, शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश लखनऊ को और अंत में अपर शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश प्रयागराज को।
तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, चैनल पे कमेंट करें। लेकिन अगर आप डीसी ट्रेनिंग प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पे नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Jai Prakash Dubey signing off.